Hello faculties, good morning to one and all. देखिए, आज अपन डीपीपी 15 का डिस्कशन करने वाले हैं। कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी के ऊपर बेस्ड है ये डीपीपी 15। तो देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, let f x equal to x sine one by x plus sine one by x square, x is not equal to zero, then zero दे रखा है इधर और एक्स इक्वल टू जीरो के लिए फंक्शन जीरो है। हमसे पूछा है limit x tending to infinite f of x क्या होगा। देखो, अब ये बात क्वेश्चन आपके सामने मैंने बहुत अच्छे से रीड कर लिया ना। सबसे पहले हमें क्या ध्यान रखना है, जब भी क्वेश्चन आप स्टार्ट करोगे बच्चों के सामने क्वेश्चन को बहुत अच्छे से रीड करो ताकि बच्चों को वो समझ में आए। अब देखो, अब limit x tending to infinite calculate करना स्टार्ट कर रहा हूँ मैं। तो limit x tending to infinite x sine one by x plus sine one by x square, ठीक है। तो ये जो एक्स लिखा हुआ है ना यहाँ पे, ये जो एक्स लिखा हुआ है यहाँ पर, इसको ऐसे लिखो वन बाई एक्स, एक्स को वन बाई एक्स पे कन्वर्ट कर दिया मैंने, और यहाँ पे वन बाई एक्स स्क्वायर पड़ा रहने दो। अब देखो, एक्स इनफाइनाइट को टेंड करेगा, तो क्लास में आप ये बात बच्चों को बताओ अच्छे से कि जो हमारा limit x tending to infinite है वन अपॉन एक्स, ये क्या है आपका जीरो। क्यों? क्योंकि एक्स इन्फिनिटी को टेंड कर रहा है ना, तो वन बाई एक्स जीरो को टेंड करेगा, तो ये जीरो और यहाँ पर भी जीरो, तो साइन जीरो अपॉन जीरो क्या होता है, ये हो जाएगा आपका वन, और यहाँ पर क्या हो जाएगा वन बाई एक्स स्क्वायर, यानी कि जीरो को अप्रोच करेगा तो ये जीरो हो जाएगा, तो इसकी वैल्यू कितनी निकल के आएगी वन। तो limit x tending to infinite one आपका आंसर है, ठीक है।